Good morning students, how are you, कैसे हैं आप लोग सब? बहुत दिनों के बाद हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं, लगभग एक हफ्ता हो गया हमने कोई वीडियो अपलोड नहीं करी। तो बच्चों के पेपर चल रहे थे तो उन्होंने कहा सर अभी हम तैयारी कर रहे हैं, तो इस वजह से हमने उनको डिस्टर्ब नहीं किया। लेकिन हम एक नए टॉपिक के साथ आते हैं, क्लास इलेवेंथ का consumer equilibrium indifference curve analysis. ठीक है, इससे पहले हम डिस्कस कर चुके थे, एमओसी डिस्कस कर चुके थे, प्रॉपर्टीज़ उसकी डिस्कस कर चुके थे, पीपीसी डिस्कस कर चुके थे। अब इसमें हम डिस्कस करेंगे INDIFFERENCE CURVE को। ठीक है, तो INDIFFERENCE CURVE को समझने से पहले हम कुछ चीज़ें जान लें कि क्या किस तरीके से काम होती है, कौन-कौन सी चीज़ें हम मान के चलते हैं, अज्यूम करके चलते हैं। तो एक बड़े बहुत ही फेमस प्रोफेसर हैं जे आर हिक्स, क्या नाम है, जे आर हिक्स। ठीक है, जे आर हिक्स बड़े फेमस हैं। तो उन्होंने जो है क्या कहा था, बहुत फेमस प्रोफेसर ने ये कहा था कि ये नोबेल प्राइज़ विनर भी हैं और जो और कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी है, कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी है, हम ना उसको लेकर हम ऑर्डिनल लें, ऑर्डिनल लें, क्योंकि यूटिलिटी को हम वन टू की थ्री में आसानी से डिफाइन नहीं कर पाएँगे, सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हैं। ऑर्डिनल में हम सेटिस्फैक्शन को लेकर हम कर सकते हैं, वो सेटिस्फैक्शन को वन टू की थ्री की फॉर्म में डिफाइन करना एक थोड़ा सा उलझन भरे चीज़ है। लेकिन हाँ, अगर हम ऑर्डिनल में अगर उसको डिफाइन करेंगे, यूटिलिटी को डिफाइन करेंगे, तो साइकोलॉजिकली हम उसको बेहतर तरीके से डिफाइन कर सकते हैं ऑर्डिनल को, ऑर्डिनल अप्रोच को। तो इस में, इससे जो हमने पहले जितने भी टॉपिक डिस्कस किए थे वो उसमें हमने लिया था कार्डिनल, यानी जो हमने पीपीसी की बात करी थी तो हमने कार्डिनल अप्रोच लिया था। अब इसमें हम लेंगे INDIFFERENCE CURVE में ऑर्डिनल अप्रोच, यानी हम कस्टमर को सेटिस्फेक्शन वाली सिचुएशन में जज करना चाह रहे हैं और कस्टमर को हम जब जज करेंगे तब जब वो इक्वली सेटिस्फाई होगा, और इक्वली सेटिस्फाई में हम नंबर नहीं देना चाह रहे। ठीक है, जस्ट लाइक मेरे पास कोई भी दो गुड्स हैं, टू गुड्स हैं, टू गुड्स। आप कहोगे सर आप टू गुड्स ही क्यों ले रहे हो, ठीक है ना, कि आप दो गुड्स से ज़्यादा भी ले सकते हो, सौ भी ले सकते हो, एक भी ले सकते हो। तो पहली चीज़ तो हम कंपैरिजन कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, तो इसलिए दो गुड्स तो होना मिनिमम ज़रूरी है ही। ठीक है, हज़ार भी ले सकते हैं, लेकिन टेक्निकली अगर हम बात करें, आसानी के लिए बात करें, तो हम ग्राफ पे अगर हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो एक एक्सिस और वाई एक्सिस पर रिप्रेजेंट करेंगे तो हमें आसानी से हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, समझा सकते हैं। अब सौ गुड्स को लेके बनाएँगे हम तो बहुत डिफिकल्टी होगी। और बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐसी होती हैं जो अगर एक्सक्यूजेज आप बच्चे देते हैं कि सर ऐसा नहीं ऐसा हो जाता, तो हम ये कहते हैं अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट, हम मान के चलते हैं वो उसमें कोई भी चीज़ चेंज नहीं आ रहा, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं आ रहा। तो पहले हम बता दें इसमें कौन-कौन सी चीज़ें ली जाती हैं। तो पहले तो हम इसमें बात कर लेंगे, इसमें ऑर्डिनल अप्रोच ली जाएगी, ठीक है, कार्डिनल नहीं ली जाएगी, ठीक है।
अब बात करें टू गुड्स की। टू गुड्स, टू गुड्स मान लीजिए एक्स एंड वाई, ठीक है, एक्स एंड वाई। अच्छा, हमने, हमने एक चीज़ इसमें जैसे वाले पहले वाले चैप्टर था उसमें हम जो ग्राफ पढ़ा था वो कॉनकेव पढ़ा था, इसमें है कॉन्वेक्स, दैट इज ये, ठीक है। इसमें दो गुड्स हैं, इसमें एक गुड्स का एडिशन है, यानी addition of one good, on the other hand sacrifice of another good, another good. अब इसको हम एक्स और वाई भी कर सकते हैं, ठीक है। अब हम ये कह रहे हैं कि जैसे कि फॉर एग्जांपल कि दो गुड्स को अगर हम एक साथ इंक्रीज करें, जस्ट लाइक ये INDIFFERENCE CURVE का ग्राफ है, अभी मैं बताऊंगा क्या होता है। अब मैंने दोनों गुड्स को इंक्रीज किया तो सेटिस्फेक्शन लेवल मेरा यहाँ पहुंच जाएगा, ठीक है। तो हम दोनों गुड्स को, यानी एक इंसान का जो सोच होती है, यानी इंसान की एक थिंकिंग होती है, साइकोलॉजिकल थिंकिंग है, अगर उसको कोई चीज़ ज़्यादा मिलेगी तो वो ज़्यादा, ज़्यादा को प्रेफर करेगा as compare to the less, as compare to less. अगर मैं आपके सामने टू एप्पल्स और टू ऑरेंजेस रखूं और आपके सामने थ्री एप्पल्स और टू ऑरेंजेस रखूं, तो आप कौन सा कॉम्बिनेशन चूज़ करोगे? ऑब्वियसली बात है आप ये वाला कॉम्बिनेशन चूज़ करोगे क्योंकि आपको ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है। यानी हमें कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा मिलेगी तो हम एक्स्ट्रा वाली को हम, अ, अडॉप्ट करेंगे, चूज़ करेंगे, ठीक है, ठीक। तो ये इंसान का बिहेवियर है कि वो ज़्यादा वाली को चूज़ करता है। अब आते हैं दो गुड्स का कॉम्बिनेशन समझ गए आप, दो गुड्स के ही कॉम्बिनेशन क्यों लेते हैं, एक तो इजी, इजी के लिए लेते हैं और हमें कम से कम मिनिमम दो गुड्स तो चाहिए ही चाहिए किसी भी चीज़ को कंबाइन करने के लिए, कॉम्बिनेशन बनाने के लिए, सही है। अच्छा, दोनों गुड्स पे हमें अपनी इंटायर इनकम क्या करनी है, entire income, entire income, entire income को स्पेंड करना है, खर्च करना है दोनों गुड्स के ऊपर, ठीक है। तो मान के चलिए मेरे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ थे, पाँच सौ रुपये, और पाँच सौ रुपये मैं पूरे के पूरे उस इंटायर, अ, गुड्स के ऊपर खर्च करूंगा। अच्छा, यहाँ बात हो रही है दो गुड्स की, तो दो गुड्स में मुझे कॉम्बिनेशन है, यानी बंडल्स हैं, यानी एक बंडल ये हो गया, एक बंडल ये हो गया, एक बंडल और मान लो फोर और फोर, ठीक है, ऐसे मान लीजिए। तो मैं सबसे हाईएस्ट वाला ऑप्शन को चूज करूंगा, फोर फोर वाले को। तो ये बंडल्स हैं, बंडल क्या है, कॉम्बिनेशंस हैं। तो उन बंडल्स को हम परचेज कर रहे हैं, अ, विद अ इनकम ऑफ फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, और उस फाइव हंड्रेड को हमें पूरी तरीके से खर्च करना है। तो जब भी हम वो पाँच सौ रुपये खर्च करेंगे तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं वो कॉम्बिनेशंस हम बनाएंगे और हमें वो पूरे के पूरे पाँच सौ रुपये खर्च भी करना है। तो एक गुड्स अगर बढ़ेगा, ऐसा मान के चलिएगा, मैं और एक ही क्लियर तरीके से समझाऊं, इसमें ऐसा नहीं आया आपको।
मेरे पास पाँच सौ रुपये थे, मैं पाँच सौ रुपये खर्च करने, दो गुड्स मेरे पास है, मान के चलिए एक्स और एक वाई। अब मान के चलिए मैं सौ रुपये इस पर खर्च कर दिए, चार सौ रुपये इस पर खर्च कर दिए। तो क्या मतलब है कि जब मुझे पूरे पाँच सौ रुपये खर्च करने हैं तो मुझे कॉम्बिनेशन को अरेंज करना ही पड़ेगा। अगर मैं दूसरा कॉम्बिनेशन बनाता हूँ फॉर एग्जाम्पल टू हंड्रेड, तो उसको मुझे थ्री हंड्रेड करना पड़ेगा, करना पड़ेगा नहीं पड़ेगा? मतलब मुझे चेंजेस लाने पड़ेंगे और मुझे जो चेंजेस लाऊँगा वो बंडल से, एक बंडल के फॉर्म में, मतलब मुझे एक में सौ चीज़ मिली, एक में चार सौ मिली, एक में दो सौ, एक में तीन सौ, यानी वो कॉम्बिनेशन मैं बना रहा हूँ। फिर मैंने कहूँगा तीन सौ, इस तरीके से कॉम्बिनेशन करते चले जाऊँगा मैं। तो क्या मतलब है, एक गुड्स का जैसी मैं इंक्रीमेंट कर रहा हूँ, ओबियसली बात है मेरे पास दूसरा गुड्स का डिक्रीमेंट होगा, क्योंकि मेरे पास क्या है, जो मेरे पास मनी है, जो मेरे पास रिसोर्स है 500, वो फिक्स्ड अमाउंट है, सेम प्राइस है, मैं चेंज मनी जो है चेंज नहीं हो रहा। जब चेंज नहीं होगा, जब मैं कॉम्बिनेशन बनाऊँगा तो जाहिर सी बात है मैं किसी भी एक गुड्स को अगर मैं बढ़ाता हूँ तो मुझे दूसरे गुड्स में डिक्रीमेंट तो करना ही करना है, अदरवाइज तो हम सेटिस्फाइड ही नहीं हो सकते। अब हम समझते हैं इसमें कौन-कौन सी चीज़ों से हम सेटिस्फाई होंगे, वो भी हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें एक INDIFFERENCE का शेड्यूल बना लेते हैं, एक टेबल बना लेते हैं उसको समझने के लिए, फिर उसका ग्राफ बनाते हैं, INDIFFERENCE CURVE को ग्राफ बनाते हैं और फिर उसकी प्रॉपर्टीज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। <clears throat> उसमें ही अब आगे चलते हैं, उसी टॉपिक को आगे लेते हैं। इंडिफरेंस शेड्यूल बनाया है ये हमने, इंडिफरेंस शेड्यूल यानी अभी हमने डिस्कस किया था कि दो गुड्स क्यों होते हैं और क्या वजह है और दो गुड्स ये हमने क्यों लिए हैं, ठीक है। तो अब हम उसको समझाते हैं क्यों एक्स एंड वाई ये हमारे दो गुड्स हैं, ये इसको कहते हैं इंडिफरेंस शेड्यूल, ठीक है। इसमें हमने कॉम्बिनेशंस बनाए ए बी सी डी, आप उसको कोई भी नाम दे सकते हो, पी क्यू आर एस, ये जो भी आप नाम देना चाहो उसको नहीं दे सकते हो। तो इसमें एक गुड का इंक्रीमेंट है और दूसरे गुड का डिक्रीमेंट दिख रहा है, ठीक है। तो क्या मतलब हुआ, यानी एक गुड्स इंक्रीज हो रहा है, दूसरा गुड डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि हमें कॉम्बिनेशन को यहाँ सेट करना है। तो यानी एक चीज़ हमने देखी कि जाहिर सी बात है जब हमें कोई चीज़ ज़्यादा मिलेगी तो हम ज़्यादा सेटिस्फाइड होंगे, बट यहाँ पर क्या है, हमारे पास जो मनी है, जो पैसा है, वो एक फिक्स है और उसी फिक्स पैसे पे हमें कॉम्बिनेशंस को अरेंज करना है। अगर हम गुड एक्स का वन परचेज करते हैं तो उधर टेन वाई आ रहा है और इधर हम जैसे एक्स का गुड परचेज करेंगे, एक बढ़ाएँगे तो उधर सिक्स बढ़ रहा है। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी कि जो वाई है वो डिक्रीज हो रहा है और एक्स है वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। वो भी बंडल के फॉर्म में, यानी कॉम्बिनेशन के फॉर्म में, यानी ये पूरा एक कॉम्बिनेशन है, यानी जो सी है वो कॉम्बिनेशन है, वो बी है वो कॉम्बिनेशन है, ए है वो कॉम्बिनेशन है, डी है वो कॉम्बिनेशन है। यानी जो कॉम्बिनेशन है वो सेटिस्फेक्शन है, या तो इक्वल सेटिस्फेक्शन है और या कम से कम आप ये कह सकते हैं कि सेम और इक्वल सेटिस्फेक्शन मिल रहा है कस्टमर को या, या कह सकते हो आप पर्सन को, ये सारे पॉइंट्स के ऊपर, ठीक है। अब इसमें समझने वाली बात एक चीज़ और है, आपने देखी जो वाई जो डिक्रीज हो रहा है, हमने क्या पढ़ा था एम आर एस, हमने पढ़ा था जब मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, यानी एक तरीके से जब हमारा किसी भी गुड्स का कंजम्पशन इंक्रीज होता है, यानी किसी भी गुड्स का, समझ रहे हैं, किसी भी गुड्स का कंजम्पशन इंक्रीज होगा तो उसकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो डिक्लाइन होती है। अब आप देखिए यहाँ पे तो वन वन का जो है इंक्रीमेंट हो रहा है, लेकिन इधर ज़्यादा डिक्रीमेंट हो रहा है, यानी जो हम ज़्यादा सेक्रीफाइस कर रहे हैं वो शुरुआत में हमने ज़्यादा सेक्रीफाइस किया और बाद में वो जो सेक्रीफाइस है वो हमारा मिनिमम लेवल पर चले जा रहा है, यानी हम जो है उस जो जो डिक्रीज हो रहा है अब हम उसकी जो मार्जिनल यूटिलिटी वो बढ़ रही है। एक समझिए इस चीज़ को। दूसरी चीज़, अगर हम इसको ग्राफ में रिप्रेजेंट करेंगे तो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा, उसी को हम INDIFFERENCE CURVE करेंगे। ये हो गया INDIFFERENCE SCHEDULE। अगर हम इसी टेबल को ग्राफ में रिप्रेजेंटेशन करते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स को, तो वो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या हो जाएगा, INDIFFERENCE CURVE हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपको बेहतर तरीके से लिखना है तो कंज्यूमर क्या है, के पास दो गुड्स हैं, वैरायटी ऑफ गुड्स का कॉम्बिनेशन उसने बनाया है और डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज ली हैं उसने, और उन बोथ गुड्स को कंबाइन करके इक्वली सेटिस्फाई हो रहा है, that is called INDIFFERENCE SCHEDULE, ठीक है। जैसे हमने एग्जांपल दिया था 500 का कि हमारे पास दो गुड्स थे, हमने दोनों गुड्स परचेस करने थे इतने रुपए में। यहाँ पर भी हमारे पास एग्जांपल है कि हमारा एक गुड्स बढ़ रहा है, एक गुड डिक्रीज हो रहा है। एमआरएस देखिए, एमआरएस है delta Y upon delta X, ठीक है, यानी इनका डिफरेंस कितनी स्पीड से हमारा वाई डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे जो डिफरेंस है वो एक्स का कितना है, ठीक है। तो हमने क्या, इधर 4 का डिफरेंस है तो हो गया four Y is to one, three Y is to one, two Y is to one, ठीक है, इनका डिफरेंस हो गया। अब अगर हम इसको INDIFFERENCE CURVE को ग्राफिकल रिप्रेजेंट करेंगे तो सिंपल इस तरीके से कॉन्वेक्स के फॉर्म में आएगा, ठीक है, कॉन्वेक्स की फॉर्म में आएगा। क्यों, क्यों आ रहा है कॉन्वेक्स की फॉर्म में? स्ट्रेट लाइन भी तो आ सकता था, इस कॉन्वेक्स की फॉर्म में इसलिए आएगा क्योंकि जो वाई का जो सेक्रीफाइस है वो बढ़ रहा है, वो ते-, वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। अगर आप देखें तो वो तेज़ी से डिक्रीज हो रहा है और क्योंकि उसका कंजम्पशन घट, घट रहा है बहुत तेज़ी से, जिसकी वजह से वो जो ग्राफ है वो कॉन्वेक्स की शेप में आ रहा है, ठीक है। अगर एक एक्स, एक, एक तरफ हम ले लेंगे इसमें एक्स पर हमने 1 2 3 4, ठीक है, ये ले लिया हमने एक्स पे, और वाई पे ले लेंगे हम, एक तरीके से हम <clears throat> 2 का भी हम ले सकते हैं इसके अंदर, तो 2 का अगर हम बेहतर लें तो ज़्यादा अच्छा है। 2 4 6 8 एंड 10, ठीक। तो इसमें हम कॉम्बिनेशन ऐसे बना सकते हैं, जैसे 10, 1 पे 10 था तो हमने इसको ऐसे बना लिया, फिर 6 2 पे है, 2 पे बना लिया, फिर है 3 पर, 3 पे 3 हो गया, ठीक है, यहाँ पर हो गया, अ, 1, लास्ट वाला 4 पर हो गया, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन हमारे हो गए A B C D. और इन सारे पॉइंट्स पर, इन जितने पॉइंट्स हैं ये, इन सारे पॉइंट्स पर कस्टमर इक्वली सेटिस्फाई है। क्यों इक्वली सेटिस्फाई है? क्योंकि जाहिर सी बात है, ऐसे तो है नहीं कि इसके ऊपर एक हमने कोई ग्राफ बना रखा हो ऊपर से अलग सा, ठीक है, तो ज़्यादा सेटिस्फेक्शन उसको मिल जाता। तो यहाँ पर ये, ये मतलब कहना चाह रहे हैं कि ये जो डिक्रीमेंट है, ये जो इंक्रीमेंट है, उधर डिक्रीमेंट को सेटिस्फाई कर रहा है, इधर इंक्रीमेंट हो गया, उधर डिक्रीमेंट हो गया, तो इक्वली सेटिस्फेक्शन मिल रहा है हर पॉइंट के ऊपर, जिसकी वजह से जो हमारा कस्टमर है वो सारे पॉइंट्स पर सेटिस्फाइड है। दूसरी चीज़ कॉन्वेक्स क्यों आ रहा है? कॉन्वेक्स ये है कि वाई की स्पीड थोड़ी तेज़ी से डिक्रीज हो रही है और एक्स की स्पीड थोड़ी सी कम स्लो से बढ़ रही है, यानी कम सेक्रीफाइस कर रहा है X as compare to the, sorry, X come gain speed से कम गेन कर रहा है कंपेयर टू वाई के, तो जिसकी वजह से ग्राफ जो है हमारा वो कॉन्वेक्स आ रहा है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया INDIFFERENCE CURVE और INDIFFERENCE, अ, शेड्यूल। शेड्यूल जब आएगा तो आप टेबल बनाइएगा, जब कर्व, जब आपसे ग्राफ पूछे जाए, INDIFFERENCE CURVE पूछा जाए, पूछा जाए तो आप ये ग्राफ बनाइएगा और डेफिनेशन में लिखिएगा it's a graphical representation, uh, combination of two goods, ठीक है, विच गिव्स इक्वल सेटिस्फैक्शन, ठीक है, ऑन द ग्राफ, ठीक है। अब इसमें लिखेंगे तो आप equal satisfaction in the table show हो रहा है हमारा, ठीक है। ये हो गया हमारा INDIFFERENCE SCHEDULE और INDIFFERENCE CURVE। अब उसी टॉपिक को हम आगे बढ़ाते हैं। अ, अभी हमने डिस्कस किया था INDIFFERENCE SCHEDULE और INDIFFERENCE CURVE। अब हम करते हैं INDIFFERENCE MAP। क्या है INDIFFERENCE MAP? तो जाहिर सी बात है कि इसमें भी INDIFFERENCE आ रहा है। तो मैप हो गया यानी डिफरेंट, डिफरेंट मतलब बहुत सारे जो ग्राफ्स हैं, INDIFFERENCE MAP क्या है? कलेक्शन ऑफ नंबर ऑफ, अ, क्या कह सकते हैं, INDIFFERENCE CURVE को कलेक्शन कर, कलेक्ट कर लो, वो सब INDIFFERENCE MAP हो जाएगा। यानी बहुत सारे ग्राफ को एक साथ कलेक्ट कर लेंगे हम, INDIFFERENCE CURVE को कर लेंगे, each representing different level of satisfaction, और सारे जो ग्राफ्स हैं वो हर different different level of satisfaction बताएगा। यानी INDIFFERENCE CURVE का ग्राफ क्या था, ये था, ये वाला ग्राफ था, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारे ग्राफ बना लो इसमें और उसको डिफरेंट कॉम्बिनेशन से अरेंज करो, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा INDIFFERENCE MAP। सपोज ये हो गया आई सी वन, ये हो गया आई सी टू, ये हो गया आई सी थ्री, ये हो गया आई सी फोर, ठीक है। एक्स पे हो गया, वाई पे। दैट मीन्स ये इससे ज़्यादा है, ये इससे ज़्यादा है, ये इससे ज़्यादा है। अगर हम बात करें कि आई सी वन का जो सेटिस्फेक्शन है वो आई सी टू से कम है, या हम ये कह सकते हैं कि आई सी फोर का जो सेटिस्फेक्शन है वो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम है सारे कॉम्बिनेशनों में, क्योंकि इसमें हर इंसान को कोई चीज़ बेटर मिल रही है, ज़्यादा मिल रही है, ठीक है। ये हो गया INDIFFERENCE मैप, INDIFFERENCE MAP यानी कॉम्बिनेशन कह सकते हो आप इसके अंदर, या collection of number of INDIFFERENCE CURVE कह सकते हो, collection of number of INDIFFERENCE CURVE called as INDIFFERENCE MAP, ठीक है। बहुत सारे INDIFFERENCE CURVE को मिला दिया और उसको हमने INDIFFERENCE MAP कहा, ठीक है। सिंपल है, बहुत ईजी है।
यानी हमारे पास ज़ाहिर सी बंडल्स मान लीजिए, जैसे फॉर एग्जांपल एक बंडल मान लीजिए, दो बंडल मान लीजिए, ठीक है, तीन बंडल मान लीजिए, कॉम्बिनेशन बंडल मान लीजिए फोर और फाइव का, ये हो गया फाइव और सिक्स का, ये हो गया सेवन और एट का। अब जो मैक्सिमम है हम उसको चूज करेंगे। हम जाहिर सी बात है कस्टमर का या कह सकते हैं इंसान का बिहेवियर है कि वो मैक्सिमम वाली चीज़ को चूज करता है। तो यही यहाँ पर यह है कि यहाँ पर हमें जिसमें ज़्यादा मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलेगा वो ही हम उसको चूज करेंगे। तो higher the indifference curve, higher the level of satisfaction, जितना ज़्यादा INDIFFERENCE CURVE ऊपर होगा उतना ही हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल भी ऊपर होगा। यानी जो कॉम्बिनेशन है ये वाला, यानी ये सात आठ का कॉम्बिनेशन है, ये पाँच छः का कॉम्बिनेशन मान लीजिए, चार पाँच का मान लीजिए, इसको मान लीजिए एक का, दो का और तीन का कॉम्बिनेशन मान लीजिए सबसे कम का, तो यहाँ पे सबसे कम सेटिस्फेक्शन है अगर हम इससे इसको यानी इस वाले से कंपेयर करें, तो यानी higher the level of indifference curve, higher the level of satisfaction. अब इसमें एक वर्ड बहुत ज़्यादा आता है, उसको और डिस्कस कर लेते हैं इसी के अंदर, ठीक है। मोनोटॉनिक प्रेफरेंस क्या है? Monotonic preference, monotonic preference, monotonic preference. Preference मतलब एक तरीके से हम किसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, प्रेफरेंस कर रहे हैं, प्रेफर कर रहे हैं उस चीज़ को। तो मोनोटॉनिक प्रेफरेंस हम किसे प्रेफर कर रहे हैं? जो हमें ज़्यादा सेटिस्फाई कर रहा है, जो हमें ज़्यादा कॉम्बिनेशन दे रहा है, कोई चीज़ हमें ज़्यादा दे रहा है, ठीक है, उसी को हम मोनोटॉनिक प्रेफरेंस, प्रेफरेंस, प्रेफरेंस कह रहे हैं, ठीक है ना। कोई भी चीज़ हमें ज़्यादा मिले तो हम उसे अडॉप्ट कर लेंगे, हम उसे ले लेंगे फ़ौरन, तो वही मोनोटॉनिक प्रेफरेंस है। ये हमारा साइकोलॉजिकल बिहेवियर है। अगर हम किसी शॉप में जाते हैं और दुकानदार हमें कोई चीज़ फ्री है, किसी चीज़ पर फ्री दे रहा है सेम अमाउंट पर, तो हम फ्री वाली चीज़ को लेना पसंद करेंगे उसके साथ। क्यों? क्योंकि उसमें हमें एक्स्ट्रा चीज़ मिल रही है। आपने देखा होगा, आपने जितने भी एड्स देखे होंगे बहुत सारी चीज़ों पर, जितने शैम्पू हैं या टूथपेस्ट हैं, twenty percent extra, ten percent, ten percent extra, वो एक्स्ट्रा क्या है, हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल को बूस्ट करना चाह रहे हैं कि किसी तरीके से हम ज़्यादा कॉम्बिनेशन वाले चीज़ को प्रेफर करें। और ये इंसान का नेचर होता है कि वो ज़्यादा चीज़ को प्रेफर करता है। जैसे मैंने अभी उससे पहले कुछ बंडल्स बनाए थे, जैसे कॉम्बिनेशंस बनाए थे, बंडल चूज़ करना है कि टू और वन का, थ्री और वन का, फोर और वन का, तो जाहिर सी बात है जो मैक्सिमम बंडल है, जो मैक्सिमम वाला बंडल है, हम उसको चूज़ करेंगे। इसमें सबसे ज़्यादा हमें सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, that is called the monotonic preference, ठीक है। वहाँ पर क्या था, higher the level of indifference curve, higher the level of satisfaction. यहाँ पे क्या है, जो बंडल्स जो हमने चूज किए हैं बहुत सारे, उसमें जो सबसे ज़्यादा ब-, सबसे ज़्यादा, अ, चीज़ जिसमें मिल रही हुई हम उस बंडल को चूज करेंगे, या हम ये कह सकते हैं जिसमें सबसे कम चीज़ मिल रही होगी हम उसको चूज नहीं करेंगे। That is called the monotonic preference, ठीक है। तो ये हमारे इसमें कौन-कौन सी चीज़ें डिस्कस हो गई, टू गुड्स के बारे में डिस्कस कर लिया हमने, इसमें INDIFFERENCE CURVE के बारे में डिस्कस कर लिया, इसमें इंडिफरेंस शेड्यूल के बारे में डिस्कस कर लिया, मोनोटॉनिक प्रेफरेंस के बारे में डिस्कस कर लिया और इंडिफरेंस मैप के बारे में डिस्कस कर लिया। अब जो हम डिस्कस करेंगे वो करेंगे इसके अंदर प्रॉपर्टीज ऑफ INDIFFERENCE CURVE। तो आज के लिए इतना बहुत है, अब दूसरी वीडियो बनाएंगे हम इंडिफरेंस की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। तो ये PART-1 हो गया, फिर PART-2 पे हमारी प्रॉपर्टीज़ हो जाएंगी। इसी तरीके से इस चैप्टर को हम तीन पार्ट्स में पूरा डिवाइड कर देंगे, ठीक है। Okay, thank you.